हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम थिंकर्स को पढ़ रहे हैं, तो आज हम देखने वाले हैं Clifford gritz को यूनिट वन से। इससे पहले एक ज़रूरी सूचना, हमारे टेलीग्राम चैनल पे डेली आपको नाइन ए एम और नाइन पी एम पर लाइव क्विज अटेंड मिलते हैं। तो अब क्विज को अटेंड करने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक से जुड़ सकते हैं। तो आइए देखते हैं आज का वीडियो। तो 1980 और 90 के बीच मानव शास्त्र में उत्तर आधुनिकता की प्रवृत्ति को प्रेरित करने वाले Clifford gritz, कहीं आपको ग्रिज मिलेगा कहीं गिट्स मिलेगा। तो मानव शास्त्रीय शोध में निर्वचनात्मक विधि या व्याख्यात्मक विधि के अग्रणी प्रणेता माने रहे हैं। तो इन्हें व्याख्यात्मक विधि या निर्वचनात्मक विधि का प्रयोग करने के लिए जाना जाता है उत्तर आधुनिक समाजशास्त्र में। इनका जो जन्म है वह 13 अगस्त 1926 के सैन फ्रांसिस्को कैलिफोर्निया यूएस में हुआ है। इन्होंने जो है हार्वर्ड विश्वविद्यालय में टालगट पार्सन्स के नेतृत्व में एक अंतः विषय कार्यक्रम के साथ सामाजिक संबंध विभाग में अध्ययन किया है। इन्होंने जो है 15 से अधिक पीएचडी भी की है अलग-अलग विषयों पर। इनका प्रमुख जो कार्य क्षेत्र रहा है वह इंडोनेशिया और उसके आसपास के इलाके रहे हैं। Clifford gritz ने सामाजिक और सांस्कृतिक सिद्धांत में जो है मूल रूप से योगदान दिया है। इन्होंने नृविज्ञान की मूल धारणाओं पर विचार किया, जैसे कि संस्कृति और नृविज्ञान। ग्रिट्ज जाति विविधता और आधुनिक युग में इसके निहितार्थ के सामान्य प्रश्न पर कार्य कर रहे हैं। तो इन्होंने जो इंडोनेशिया की जनजातीय थी वहाँ की कल्चर और वहाँ के संस्कृति पर अध्ययन करके जो है अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। इन्होंने कहा कि आधुनिक युग में उसके क्या अर्थ हैं, संस्कृति के क्या अर्थ हैं, इन सब की व्याख्या ये करते हैं। इन्होंने सांस्कृतिक परिस्थितियों को लेकर सन उन्नीस सौ तिरसठ में कृषि की जटिल संरचना उनकी पुस्तक का नाम है, और दूसरा इन्होंने सर 1960 में जावा ऑफ धर्म या रिलीजन ऑफ जावा कह सकते हैं इंग्लिश में, तो नामक पुस्तक इन्होंने लिखा है। और राष्ट्र निर्माण के ऊपर इन्होंने एक पुस्तक लिखा 1965 में। इसमें इन्होंने राष्ट्र में निर्माण संस्कृति की क्या भूमिका है, इन सब की व्याख्या करते हुए पुस्तक लिखा कि राष्ट्र, पुराने राष्ट्र और नवीन राज्य का संपादन किया है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट इनका क्या है, बुक्स जो है। इन्होंने संस्कृति की अध्ययन की तुलना ग्रंथों के अध्ययन से की है। इन्होंने कहा कि जिस तरह हम ग्रंथों का अध्ययन करते हैं उसी तरह हमें संस्कृति का भी अध्ययन करना चाहिए और कहा कि एक उपन्यास के पढ़े जाने की भांति सांस्कृतिक व्यवस्थाओं को भी पढ़ा जाना चाहिए कि सांस्कृतिक व्यवस्थाएं समाज में किस प्रकार से भूमिका निभा रही हैं। तो यह मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि इन्होंने संस्कृति की अध्ययन की तुलना ग्रंथों के अध्ययन के आधार पर किया है और इन्होंने कहा जिस तरह हम एक उपन्यास को पढ़ते हैं उसी भांति हमें सांस्कृतिक व्यवस्थाओं को भी पढ़ना चाहिए कि वह किस प्रकार से समाज में अपना कार्य कर रही हैं या क्या भूमिका निभा रही हैं। अगला है ग्रिट्ज ने अपने दृष्टिकोण को बड़े ही शक्तिशाली ढंग से अपनी पुस्तक संस्कृतियों का निर्वचन 1973 और स्थानीय ज्ञान उन्नीस सौ तिरासी में रखा है। तो इन्होंने जो अपनी संस्कृति की व्याख्या की है वह इन, इस पर इन्होंने दो पुस्तक लिखी हैं, जिनमें इनका एक है संस्कृतियों का निर्वचन 1973 में इन्होंने लिखा, दूसरा इन्होंने स्थानीय नॉलेज अर्थात संस्कृति का ज्ञान में क्या भूमिका है उसके बारे में इन्होंने स्थानीय नॉलेज उन्नीस सौ तिरासी में लिखा है। जिसके बाद एक इनकी जो है, इसके बाद बावजूद भी जो इन्होंने संस्कृति की जो बात कही है उस पर इनकी आलोचना भी की गई है। और आलोचना करते हुए यह कहा गया कि इन्होंने जो है अंतःक्रिया को सामाजिक संरचना की कीमत पर संस्कृति और प्रतीकों को महत्ता बहुत बढ़ा चढ़ाकर प्रदर्शित किया गया है। तो आलोचक क्या कहते हैं कि इन्होंने अंतःक्रिया और सामाजिक संरचना को महत्वपूर्ण भूमिका न देकर केवल संस्कृति और प्रतीकों की जो है केंद्र में रखकर अपने अध्ययन को प्रस्तुत करते हैं। और यह भी कहा कि ग्रिज ने संस्कृति के एकीकरण और सुसभ्यता की मात्रा को बढ़ा चढ़ाकर प्रदर्शित किया है। आगे ग्रिट्स का प्रतीकात्मक निर्विज्ञान अर्थात जो समाज में प्रतीकों के विचार की भूमिका पर प्रमुख ध्यान दिया है, प्रतीक कार्रवाई का मार्गदर्शन करते हैं। तो ग्रिट्स का मानना है कि संस्कृति का जो है कुछ प्रतीक होते हैं जो समाज के जितनी भी क्रियाएं होती हैं, अंतःक्रियाएं होती हैं, उनमें जो है प्रतीकों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। ग्रिट्स के अनुसार संस्कृति प्रतीकात्मक रूपों में अभिव्यक्त विरासत में मिली अवधारणाओं की एक और दृष्टिकोण के बारे में सॉरी अवधारणाओं की एक प्रणाली है जिसके माध्यम से मनुष्य जीवन के बारे में और दृष्टिकोण के बारे में ज्ञान और संचार चिरस्थायी विकास करते हैं। तो ग्रिट्स का मानना है कि संस्कृति जो है वह प्रतीकों के माध्यम से अगली पीढ़ी को मिलती है और वह एक अलग अलग व्यवस्थाओं या अवधारणाओं की प्रणाली के रूप में देखते हैं। इन्होंने कहा जो पीढ़ी दर पीढ़ी प्रतीकों के माध्यम से आती है उसी से मनुष्य के जीवन में जो है ज्ञान और उसके दृष्टिकोण विकसित होते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे हम अपने सांस्कृतिक कल्चर हिंदू धर्म में पालन करते हैं और उसी अनुसार हमारा दृष्टिकोण होता है। जैसे सांप को दूध पिलाना, बड़ों का आदर करना, ये सब जो है दृष्टिकोण हमें पीढ़ी दर पीढ़ी सिखाया जाता है या ट्रांसफ़र किया जाता है। और धर्म के प्रतीक के रूप में देखा भी जाता है कि हमें बताया जाता है कि ये हमारा पीढ़ी दर पीढ़ी पूर्वज या है, भगवान है, ईश्वर है। तो उस तरह की जो है विचारधाराएँ, ज्ञान का विकास हमें संस्कृति की भूमिका देखने को मिलती है। इसके बाद लिखते हैं कि संस्कृति का कार्य दुनिया पर अर्थ थोपना है और उसे समझने योग्य बनाना है। अर्थात संस्कृति का जो कार्य है वह दुनिया में जो चल रहा है उसका क्या अर्थ है, यह व्यक्ति के ऊपर थोपना है। समाज या संस्कृति के माध्यम से व्यक्ति को बताता है कि यह सही है, गलत है और इसका क्या योग्य, इसे और समझने में योग्य बनाना होता है किसी घटना या क्रिया को। मानव विज्ञान की भूमिका में प्रत्येक संस्कृति के मार्गदर्शक प्रतीकों की व्याख्या करने का प्रयास करना है, हालाँकि पूर्ण सफलता संभव नहीं है। इन्होंने कहा मानव वैज्ञानिक की भूमिका में जो प्रतीक और संस्कृति की व्याख्या करना का प्रयास किया जाता है, यह पूरी तरह से संभव नहीं है। फिर भी जो है ग्रिट्स मानव शास्त्र की विधा में अब जो है गहरा प्रभाव अंकित करते हैं। अर्थात जिस तरह इन्होंने संस्कृति को प्रतीकों के माध्यम से समझने की बात कही है तो यह पूर्णतया सही नहीं है, ऐसा मानना है, लेकिन फिर भी इनकी एक महत्वपूर्ण देखने को मिलती है मानव शास्त्र में। इन्होंने संरचनात्मक प्रकार्यवाद, संरचनावाद और मार्क्सवाद जैसी वस्तुपरकवादी व्याख्या के रूपों को एक वैकल्पिक सिद्धांत के रूप में अपनी छवि निर्मित की है। इन्होंने संरचनावाद, प्रकार्यवाद और मार्क्सवाद का जो है वस्तुपरकवादी व्याख्या करके एक वैकल्पिक सिद्धांतकार के रूप में अपनी सब छवि को जो है विकसित किया है। तो इनकी प्रमुख पुस्तकें जो हैं वह जो है इनका मेजरली क्या पूछा जाता है, पुस्तक ही पूछा जाता है। तो पुस्तक जो है खास करके मैचिंग वाले कॉलम में पुस्तकें पूछी जाती हैं। तो पहली पुस्तक इनकी जो है द रिलीजन ऑफ जावा 1960, एग्रीकल्चरल इवोल्यूशन उन्नीस सौ तिरसठ, Old societies and new state state उन्नीस सौ पैंसठ, इस्लाम ऑब्जर्व्ड उन्नीस सौ अड़सठ, द इंटरप्रिटेशन ऑफ कल्चर उन्नीस सौ तिहत्तर, द लोकल नॉलेज उन्नीस सौ तिरासी और work and life the ethno anthropologist as a author उन्नीस सौ अट्ठासी और after the fact four decade two countries and anthropologist उन्नीस सौ पंचानवे जो है इनकी जो है प्रमुख पुस्तकों के रूप में देखी जाती है। तो पुस्तक ही ज़्यादातर पूछी जाती हैं, तो इसलिए पुस्तक मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। तो आज की जो वीडियो है हम यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।